नमस्कार, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी का स्पेशल शो थर्ड आई और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। धर्मांतरण को रोकने के लिए भारत के तमाम राज्यों ने कई कठोर कानून बना रखे हैं, जिसमें सजा का प्रावधान भी है, लेकिन धर्मांतरण के मामले थमने का नाम नहीं ले रही। आए दिन ऐसी खबरें सामने आती रहती है जहां पैसे का लोभ देकर मासूम हिंदू परिवारों का धर्मांतरण कराया जाता है। ऐसे में अमेरिका से संचालित होने वाले एक ऐसे प्रोजेक्ट का खुलासा हुआ है जिसने सबको हिलाकर रख दिया, जिसके अंतर्गत बाकायदा धर्मांतरण करवाने के लिए लोगों को नौकरी पर रखा जा रहा है और उनको सैलरी तक दी जा रही है। अमेरिका से चलने वाला यह संगठन भारत की जातियों, जनजातियों और अन्य समूहों के आंकड़े इकट्ठा करके उनको ईसाई बनाने का प्रयास कर रहा है। तो चलिए इसी खबर पर आज विस्तार से चर्चा करते हैं कैपिटल टीवी के स्पेशल शो थर्ड आई में और करते हैं Joshua Project का भांडाफोड़। अमेरिका चला रहा है Joshua Project, सभी हिंदुओं को ईसाई बनाने की तैयारी, धर्मांतरण के लिए लोगों की भर्ती, छह करोड़ लोग बन चुके हैं ईसाई। भारत में लंबे समय से हिंदुओं और विशेषकर जनजातीय समूहों को ईसाई बनाने का काम चल रहा है। इसके लिए ईसाई missionary नैतिक अनैतिक तरीके सब अपनाती आई है। ईसाइयत फैलाने के लिए विदेशों से भी फंडिंग होती रही है। ईसाइयत में धर्मांतरण करवाने वालों के निशाने पर गरीब और पिछड़े हिंदू सबसे अधिक रहे हैं। उन इलाकों में भी ईसाइयत ने पैर पसारे जहां आज भी सामान्य सुविधाएं पहुंच नहीं पाई। कहीं अच्छे इलाज तो कहीं पढ़ाई के नाम पर लोगों को अपना धर्म छोड़कर ईसाइयत में आने को बरगलाया जा रहा है और भारत में ईसाई धर्म को बढ़ावा देने में Joshua Project बड़ी भूमिका निभा रहा है। अमेरिका से चलने वाला यह संगठन भारत की जातियों, जनजातियों और अन्य समूहों के आंकड़े इकट्ठा करके उनको ईसाई बनाने का प्रयास कर रहा है। Joshua Project ने भारत में दो हज़ार से अधिक जातियों और समुदायों के आंकड़े इकट्ठा किए हैं। Joshua Project मात्र भारत ही नहीं बल्कि विश्व के बाकी हिस्सों में भी काम कर रहा है। इसके निशाने पर अधिकांश वह देश हैं जहां ईसाइयत अभी बड़े पैमाने पर अपने पैर नहीं पसार पाई है। Joshua Project क्या है?
Joshua project उनको ईसाई बनाने का मिशन है जो इसमें आस्था नहीं रखते। यह संगठन अमेरिका से काम करता है। इसे उन्नीस सौ पंचानवे में चालू किया गया था। इसे चार लोगों ने मिलकर चालू किया था। इन चार व्यक्तियों में एक भारतीय भी था। Joshua Project की वेबसाइट बताती है कि यह बाइबल में दिए गए एक निर्देश पर काम करता है। जोशुआ का कहना है कि बाइबल के मैथ्यू में उन्हें विश्व के अलग-अलग हिस्सों में लोगों को ईसाइयत का अनुयायी बनाकर उनका बपतिस्मा बनाने का आदेश मिला है, जिस पर वह काम कर रहे हैं।
Joshua project का मुख्य काम उन समूह के आंकड़े इकट्ठा करना है जिसमें अभी तक ईसाइयत का प्रभाव नहीं हुआ। Joshua Project को इसके लिए पैसे कहां से आते यह स्पष्ट नहीं है। हालांकि Joshua Project अपनी वेबसाइट पर ईसाइयत को बढ़ावा देने के लिए दान मांगता है। Joshua Project ने जो समूह ईसाइयत से दूर है उनके लिए एक नक्शा बनाया है। विश्व के नक्शे पर एक इलाका भी बनाया गया है जो ईसाइयत से सबसे दूर है। इसे Joshua Project ने दस अनुपात चालीस विंडो का नाम दिया है। क्या है Joshua Project की कार्यशैली?
यह दस अनुपात चालीस विंडो अक्षांश पर दस डिग्री उत्तर और चालीस डिग्री उत्तर के बीच पड़ने वाले देशों का एक इलाका है। इसमें भारत, चीन, सऊदी अरब और म्यांमार जैसे देश आते हैं। Joshua Project का कहना है कि यह देश ईसाइयत का प्रतिरोध करते रहे हैं, इसलिए इनमें ईसाइयत का प्रचार करने की सबसे पहले जरूरत है।
Joshua Project ने भारत की अलग-अलग जातियों और जनजातीय समूहों के आंकड़े इकट्ठा किए हैं। Joshua Project के पास देश की बाईस सौ बहत्तर जातियों जनजातियों के आंकड़े मौजूद हैं। Joshua Project अपने काम को पांच स्तर पर मापता है। जिन जातियों में ईसाइयत में धर्मांतरण नहीं हो पाया उन्हें जोशुआ अनरिच्ड के वर्ग में रखा जाता है। इसके अलावा जिन जातियों जनजातियों में ईसाइयत को फैलाने में आंशिक सफलता मिली है उन्हें मिनिमली रिच्ड वर्ग और इससे ऊपर सुपरफिशियली रिच्ड को रखा जाता है। इसके अलावा भी दो वर्ग हैं। Joshua Project को लेकर मीडिया ने अपने रिपोर्ट में बताया है कि यह मिशन देश भर में हर जाति समूह को ईसाइयत में लाने के लिए एक एजेंट की नियुक्ति कर रहा है। यह एजेंट धर्मांतरण के साथ ही जगह-जगह नए चर्च बनाने का काम कर रहे हैं। मीडिया को ऐसा ही एक एजेंट भी मिला। रिपोर्ट में बताया गया है कि Joshua Project इन एजेंटों को लंबी ट्रेनिंग के बाद जमीन पर उतारता है। इनका मुख्य काम जगह-जगह जाकर आंकड़े इकट्ठा करना होता है। इन्हें Joshua Project की तरफ से लगभग दो हजार की तनख्वाह भी दी जाती है। Joshua Project में हैरान करने वाला डाटा। Joshua Project की वेबसाइट के अनुसार उन्हें भारत में बाईस सौ बहत्तर समूहों तक ईसाइयत को लेकर जाना है। Joshua Project बताता है कि वह इनमें से अभी बीस सौ इकतालीस जातियों तक नहीं पहुंच सका।
वहीं 103 जातियों में ईसाइयत का प्रभाव डालने में यह सफल रहा। इनमें एक छोटी संख्या में लोग ईसाइयत को मानने लगे हैं। वहीं 128 जाति समूह ऐसे हैं जिनमें बड़े पैमाने पर ईसाइयत की घुसपैठ हो चुकी है। Joshua Project की वेबसाइट ने बताया है कि वह अब तक 143 करोड़ में से 6 करोड़ लोगों तक ईसाइयत को लेकर पहुंच चुके हैं। वेबसाइट के अनुसार भारत में इवेंजेलिकल ईसाइयत यानी कि ईसाइयत की एक शाखा जिसे Joshua Project फैला रहा है की वृद्धि दर 3.9% प्रति वर्ष है। यह वैश्विक औसत से कहीं अधिक है। इसके अंतर्गत उन लोगों को रखा जाता है जो पूरी तरीके से Joshua Project के ढांचे में ढल चुके हैं। Joshua Project की वेबसाइट मात्र हिंदू ही नहीं बल्कि सिखों और मुस्लिमों समेत बौद्धों के आंकड़े भी भारत में इकट्ठा कर रहा है। उसमें इनके आंकड़े भी अपनी वेबसाइट पर डाले हुए हैं। Joshua Project का डाटा बताता है कि उसने कई जातियों में 10 से 100% तक ईसाइयत में धर्मांतरण करवाया है। जिन जातियों में बड़ी संख्या में ईसाइयत में धर्मांतरण हुआ है उनको अलग-अलग नाम दे दिया गया है। तेलंगाना के मडिंगा और माला समुदाय में 21,000 की आबादी को ईसाइयत में बदलकर उसे आदि क्रिश्चियन का नाम दिया गया है। बोडो समुदाय की 15.7 लाख आबादी में से लगभग 1.5 लाख आबादी को ईसाइयत में बदल दिया गया है। Joshua Project की इतनी बड़ी मशीनरी लगातार भारत में चल रही है जो लगातार धर्म परिवर्तन का काम कर रही है। इसको खाद पानी भी मिल रहा है। कई बार ऐसे ईसाई प्रचारक पकड़े गए हैं जो ईसाइयत में लोगों को लाने के लिए उन्हें प्रलोभन तक दे रहे हैं। ऐसा एक मामला हाल ही में मध्य प्रदेश से सामने आया, जहां ईसाइयत में धर्मांतरित होने पर लगभग 20 लाख रुपए तक का ऑफर दिया गया था। इसी तरह बरेली में भी ईसाई धर्म प्रचारकों द्वारा हिंदू नाबालिगों को निशाना बनाने की बात सामने आई थी। कई लोगों पर कार्रवाई के बाद भी यह नेटवर्क लगातार चलता रहा है। हैरानी की बात यह है कि देश के कई राज्यों में धर्मांतरण को लेकर कानून बने हुए हैं, फिर भी ये रुकने का नाम नहीं ले रहा। देश में लगातार ऐसे कई मामले सामने आ रहे हैं जिसमें लोगों का धर्मांतरण कराया जा रहा है। हालांकि स्वेच्छा से अपने धर्म को छोड़कर किसी दूसरे धर्म को अपनाना अपराध नहीं है, लेकिन यदि कोई लालच देकर जबरन या ब्लैकमेल करके धर्मांतरण कराता है तो इसे अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। देश के कई राज्यों में है कानून। इस अपराध के खिलाफ देश के कई राज्य काफी सख्त नजर आते हैं। इन्होंने अपने अपने राज्यों में धर्मांतरण को लेकर कई सख्त कानून भी बनाए हैं। इसको लेकर सबसे पहले ओडिशा में कानून बनाया गया था। इस खबर में हम आपको बताएंगे कि कौन से राज्य में धर्मांतरण के खिलाफ क्या कानून है और इसे कब लागू किया गया था। देश में सबसे पहले धर्मांतरण पर ओडिशा राज्य में कानून बनाया गया। इस राज्य में धर्मांतरण विरोधी कानून साल 1967 में लागू किया गया। इस कानून के तहत जबरन या लालच के जरिए धर्मांतरण कराने पर 1 साल तक की जेल और 5,000 रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया था। इसके साथ ही इस कानून के तहत एससी एसटी समुदाय के नाबालिगों और महिलाओं के धर्मांतरण पर 2 साल की सजा और 10,000 रुपए के जुर्माने का प्रावधान भी है।
संविधान में नहीं है कोई स्पष्ट अनुच्छेद। भारत के संविधान में धर्मांतरण को लेकर कोई स्पष्ट अनुच्छेद नहीं है। अनुच्छेद 25 से लेकर 28 के बीच धार्मिक स्वतंत्रता का जिक्र किया गया है। इसमें बताया गया है कि अपनी स्वेच्छा से भारत के हर व्यक्ति को किसी भी धर्म को मानने, पालन करने और प्रचार प्रसार करने की आजादी है। इसको लेकर कई बार राष्ट्रीय स्तर पर कानून बनाने की अपील की गई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अब तक इसको लेकर कोई फैसला नहीं सुनाया है। हालांकि देश की मौजूदा हालात को देखते हुए इस पर राष्ट्रीय स्तर का कानून बनाना अति आवश्यक है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।